हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों Raymond Murphy की बुक एलिमेंटल English Grammar. दोस्तों Essential English Grammar. दोस्तों यहां हम देखेंगे बहुत बेसिक लेवल की अंग्रेजी को किस इतना इफेक्टिव रूप से करवाया गया है आपको कि मजा आ जाएगा। लाइक करिए दोस्तों, शेयर करिए दोस्तों और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को Digital Tyari को। फोन नंबर आपके साथ शेयर किया है मैंने, उस फोन नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, कोई तरह का क्वेश्चन है आप जरूर पूछ सकते हैं। दोस्तों ये जो बुक बेसिक से हम करवा रहे हैं बिल्कुल जीरो लेवल से आपकी इंग्लिश को बहुत ऊपर ले जाएंगे। सीधा लिए चलता हूं मैं चैप्टर नंबर 13, Unit नंबर 13 दोस्तों पास्ट कंटिन्यूअस, जैसा आप देख सकते हैं पहले एक Unit हो चुका है जिसमें प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात की थी। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रहा है, रही है, रहे है, ऐसा काम हो रहा है, मैं पढ़ा रहा हूं, तुम पढ़ रहे हो, ये सारी चीजें जो हैं वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। प्रेजेंट कंटिन्यूअस के कुछ दिनों बाद ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, पास्ट कंटिन्यूअस में। कल भी मैं आपको पढ़ा रहा था दोस्तों, कल आप पढ़ रहे थे, कल आप खाना खा रहे थे जब आप टीवी देख रहे थे। मतलब ऐसा कोई काम जो पहले हो रहा था, यानी रहा रहे रहे आएगा, यानी कंटिन्यूअस है और पास्ट है इसलिए था जरूर आएगा। यहां पे हम एग्जाम्पल देखते हैं। It is six o'clock now. आपको अगर नजर आता है कि छह बजे हैं, ये लड़की सारा है, सारा के घड़ी में छह बजे हैं, टीवी देख रही है, ये सारी चीजें। तो सारा इज एट होम, सारा कहां पे है, अपने घर में है। She is watching television, आपको नजर आ रहा है ये टीवी देख रही है। और अगर चार बजे की बात करें, ये तो छह बजे हैं, अगर हम चार बजे की बात करें, चार बजे क्या हुआ, she wasn't at home, वो घर पे नहीं थी। तो कहां थी, she was at the sports club, वो कहां पे थी, स्पोर्ट्स क्लब पर थी। ये दोनों चीजें पास्ट में चलेगी। उस समय क्या कर रही थी, वही पास्ट कंटिन्यूअस है। उस समय उसका स्टेट ऑफ क्या था, status. She was playing tennis, आप देख सकते हैं टेनिस का रैकेट है, बिल्कुल अच्छे से तैयार है। She was playing tennis, she wasn't, ध्यान से देखिए, wasn't playing tennis, watching TV. तो यहां हमने देखा दोस्तों पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों आ गए हैं। आपको बताया गया है पास्ट कंटिन्यूअस ऐसा पहले हो रहा था, अभी नहीं हो रहा है, हो रहा था। एग्जाम्पल आपको दे रखा है, टाइमलाइन आपको समझा रखी है। चलो मैं टाइमलाइन के माध्यम से आपको समझा देता हूं कि भाई टाइमलाइन में क्या समझा रखा है। अगर आप गौर से देखें तो आपको नजर आएगा कि भैया यहां चार बजे हैं, चार बजे हैं, उसने खेलना शुरू किया चार बजे, आगे बढ़ गए, साढ़े चार बजे स्टॉप कर दिया। तो अभी अगर यहां आप यहां खड़े हैं, आप क्या कहेंगे, चार बजे she was playing, वह खेल रही थी उस समय। चलिए साहब।
स्ट्रक्चर आपके सामने वॉज वर प्लस वर्ब की आईएनजी, इसी को पास्ट कंटिन्यूअस कहते हैं। दोस्तों पॉजिटिव नेगेटिव क्वेश्चन तीनों चीजें हैं। मेरी भाषा में कहें तो एफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस की बात करूं दोस्तों, आई के साथ वॉज के साथ आईएनजी लगाया, शी ही के साथ वॉज के साथ वॉचिंग लगाया। अगर यहां पे वी यू या दे यानी कि यू और प्लूरल के लिए वर लगा के हमने आईएनजी लगाया। अगर नेगेटिव बनाना है कुछ नहीं, वाजंट और वरंट यानी नॉट लगाना है। ये हम वाजंट और वरंट पहले एक यूनिट्स में देख चुके हैं दोस्तों। इसके साथ आईएनजी लगा दीजिए। क्वेश्चन बनाना है कुछ भी मत करिए, इस वाले बॉक्स को उठाइए, यहां पटक दीजिए साहब, ये लीजिए आपका क्वेश्चन बन गया। और बेहतर समझने के लिए हम कुछ एग्जाम्पल्स का प्रयोग देख लेते हैं। एग्जाम्पल्स में आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि बॉस आप क्या करना चाहते हैं। बेसिक स्ट्रक्चर याद रखिए दोस्तों, प्रेजेंट कंटिन्यूअस को बहुत अच्छे से सॉलिड मैंने पढ़ा दिया है, उसी में इसकी जगह वॉज करना है, दैट्स इट। बाकी आईएनजी वही है, बाकी वाजंट वही है, सब कुछ वैसा के वैसा है। एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं दोस्तों, what were you doing at 11:30 yesterday? कल साढ़े ग्यारह बजे तुम क्या कर रहे थे? रहे थे, past continuous. Were you working? क्या तुम काम कर रहे थे? आपने देखा क्वेश्चन बनाया, वर को यू से आगे लेके गए, यू से पहले लेके गए, अपने स्ट्रक्चर को मजबूत करिए। व्हाट डिड ही से? उसने क्या कहा? आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। आई वाजंट लिसनिंग, मैं सुन नहीं रहा था। तो आपने मेरी बात को समझा दोस्तों। यहां हम कंटिन्यूअस की बात करते हैं, यहां हम पास्ट कंटिन्यूअस की बात करते हैं। मैं नहीं सुन रहा था बॉस। इट वाज रेनिंग, बारिश हो रही थी, so we did not get go out. बारिश हो रही थी, हम बाहर नहीं गए। डिड नॉट के साथ फर्स्ट फॉर्म पिछले यूनिट्स में देखा है। 1985 में we were living in Canada, हम कनाडा में रह रहे थे। आप ध्यान से देखिए चीजों को, 1985 में हम कनाडा में रह रहे थे, past continuous. Today she is wearing a skirt, उसने स्कर्ट पहन रखी है। बट यस्टरडे कल क्या था? शी वाज वेयरिंग ट्राउजर्स, उसने पतलून पहनी थी। तो शी वाज वेयरिंग, उस समय क्या कर रही थी, ऐसा आया। I woke up early yesterday, मैं जल्दी उठा कल। इट वाज ब्यूटीफुल मॉर्निंग, बहुत अच्छी मॉर्निंग थी। द सन वाज शाइनिंग, सूरज चमक रहा था। एंड द बर्ड्स वर सिंगिंग, और चिड़ियाएं चहचहा रही थी, गाना गा रही थी। सो, सारी चीजें अगर अभी से पहले हो रही थी, हो रहा था, पास्ट कंटिन्यूअस। बेसिक है दोस्तों, कंटिन्यूअस चल रहा है, लगातार है, जारी है, प्रोग्रेसिव है, पहले हो रहा था, पास्ट का कंटिन्यूअस है। आगे देखते हैं दोस्तों, इसने एक स्पेलिंग के कुछ नियम बताए हैं। अपेंडिक्स 5 को इसने आ, कहा है कि भैया लिव का लिविंग में ई हट जाता है, आई एन जी बन जाता है, एन यहां पे डबल हो जाता है, लाई का वाई एन जी बन जाता है।
Basic structure, am is are यानी प्रेजेंट में आएगा, I am working now, I it isn't raining now, what are you doing now. Was were ING में उसका पास्ट बन जाता है, I was working as, I was, it wasn't raining when we went out, जब हम बाहर गए बारिश नहीं हो रही थी। तो दोस्तों हमने यहां पे बड़ा ही फटाफट में देखा किस तरीके से आप उसको पढ़ेंगे। इसको चैप्टर को पढ़ने से पहले दोस्तों मेरा यूनिट नंबर 1 से लेके 12 जरूर पढ़िएगा, क्योंकि ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ये भी आगे बढ़ने वाला प्रोग्रेसिव है। वो पढ़ोगे तो ये क्लियर होगा, ये क्लियर होगा तो आगे क्लियर होगा। सीधा अगर आप यहां पे लैंड हो गए हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है। इट इज बेटर कि आप मेरे पहले वाले यूनिट्स देख लें, मुश्किल से 20-22 मिनट के वीडियोस हैं, लेकिन इंग्लिश के लिए बहुत मजा आ जाएगा। सीधा लिए चलता हूं मैं आपको एक्सरसाइज पे। दोस्तों यही तो मजा इस बुक का है कि इसमें समझाया भी पिक्चर के फॉर्म में है और एक्सरसाइज भी पिक्चर के फॉर्म में है। दोस्तों कंपटीशन का कोई एग्जाम हो, इंग्लिश को बेसिक से सुधारना जरूरी है। आप कंपटीशन की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी इंग्लिश तो बेसिक से चाहिए ना आपको। चलिए लिए चलता हूं आपको क्या कह रहा है। Look at the pictures, pictures को देखिए। Where were these people at 3 o'clock yesterday? 3 बजे कल ये कहां थे आफ्टरनून में? And what were they doing, क्या कर रहे थे? Write 2 sentences of each picture. हर पिक्चर से आपको 2 वाक्य लिखने हैं। चलिए देखते हैं। होम पे थे, टीवी देख रहे थे। Ann was at home, she was watching TV. आपको बात समझ आ गई कैसे करना है आपको? अभी देखते हैं कैसे करना है आपको। ये नजर आ रही है एन, ये घर है उसका, टीवी देख रही है, सब कुछ इसने दे रखा है आपको। ये कैरल और जैक दो लोग हैं, सिनेमा पे थे, watching TV. Karen and Jack were at the cinema, नजर आ रहा है बॉस। दे वर वॉचिंग, दे से शुरू किया, they were watching cinema, watching movie, watching a film लिखा हुआ है यहां पे। तो वो क्या कर रहे थे? फिल्म देख रहे थे। टॉम के बाद, टॉम 3 बजे कार पे था, टॉम ड्राइव कर रहा था, Tom was in his car, अपनी कार में था ना, लिखा हुआ देखो his car. Tom was in his car. Tom 3 बजे कहां था? अपनी कार में था। He was driving the car, he was driving, he was driving it, जो आपकी इच्छा है लगा दो बॉस। 4 नंबर में कौन है ये? कैथरीन। आपको नजर आ रहा होगा ट्रेन की पटरियां कहां पे थी? स्टेशन पे। क्या कर रही थी? ट्रेन का वेट कर रही थी Catherine. So Catherine was at station, railway station. Catherine was at railway station, पहला हो गया। She was waiting for the train, she was plus I N G, was waiting. और आगे देखते हैं दोस्तों, mister and Mrs Hall park में थे, वॉक कर रहे थे, बॉस कुछ नहीं।
Mister and Mrs Hall were at the park. Were आएगा, क्यों? दो लोग हैं इसलिए। दे वर वॉकिंग, क्या कर रहे थे भैया? वॉकिंग कर रहे थे, घूम घाम रहे थे थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं है। पर दिन में 3 बजे थोड़ी गर्मी होती है हमारे यहाँ पे। अब आगे आपसे पूछा भैया तुम क्या कर रहे थे कल 3 बजे, तो लिख दो ना भैया I was at my home, मैं तो मेरे घर पे था, I was at my home. क्या कर रहा था? I was watching this video. अरे भैया कल भी तुम इस समय मेरा वीडियो देख रहे थे, क्या ये बात समझ आ रही है? I was ईटिंग लिख देना, I was sleeping लिख देना, जो तुम करते हो। यहां हमारा ये यूनिट नंबर 13 का पॉइंट 1 समाप्त हो जाता है। 13.2 पे आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों फिर से पिक्टोरियल पिक्चर के रूप में दोस्तों, एक पिक्चर जो है ना 1000 वर्ड से भी ज्यादा कुछ बयां कर जाती है, तो आप उसको देख के बहुत जल्दी सीख पाते हैं। देखिए दोस्तों, Sara did a lot of things yesterday. सारा ने कल बहुत कुछ किया मॉर्निंग में। लुक एट द पिक्चर, क्या क्या किया उसने। 9:45 पे ध्यान देखो जरा, 9:45 पे she was washing her car, car नजर आ रही है, धो रही है, साफ कर रही है, ये हो गया क्लियर साहब। 11:45, जरा ध्यान से देखें, 11:45 क्या कर रही है सारा, यानी she was swimming, आपको नजर आ रहा होगा स्विमिंग कर रही थी, जो पूछा वो बता दो ना भाई। नाइन ओ क्लॉक, अब जरा देखें नाइन ओ क्लॉक, अखबार है हाथ में, बैठी है ये, पढ़ रही है। शी वॉज रीडिंग न्यूज़पेपर, हटा दो इसे भी, कट कर दो। 12:50, देखो जरा 12:50, घर में है, कुकिंग कर रही है, खाना में, किचन में है। At 12:50 she was cooking food, भैया भोजन के लिए प्रबंध कर रही थी सबके लिए। 8:15 मॉर्निंग में आपको नजर आ रहा है ब्रेकफास्ट ही कर रही होगी, हाथ में चम्मच है। She was having her breakfast, having breakfast, जो भी आप लिखना चाहें। 10:30 यही बचा है बॉस, नहीं 10:30 ये नहीं है, ये तो हो गया स्टार्टिंग में ही आ गया था। 10:30 यहां पे आप देख सकते हैं रेडियो है, रेडियो पे गाने सुन रही है। She was listening to music, she was listening to radio, the radio. तो क्या ये बात समझ आ गई आपको? सैरा क्या कर रही थी कल सुबह मॉर्निंग में, सब कुछ क्लियर कर दिया टाइमिंग के साथ। बहुत ही प्यारी एक्सरसाइज थी ये। कंप्लीट द क्वेश्चंस, क्वेश्चन बनाना है, वाज वर प्लस आईएनजी लगाना है, व्हाट वेयर वेयर लगाना है। आपको याद होगा मेरा तरीका दोस्तों, डब्ल्यू एच लगाओ, जो आपकी इच्छा एज पर सब्जेक्ट वाज या वर लगाओ, उसके बाद आपका सब्जेक्ट लगाओ, आईएनजी लगाओ, अगर ऑब्जेक्ट की जरूरत हो तो लगाओ। मैं बता रहा हूं इतना इजी तरीके से आपको समझा दूंगा ना, बेसिक स्ट्रक्चर आपको क्लियर होना चाहिए, डब्ल्यू एच आना चाहिए, उसके बाद ये बहुत जरूरी है दोस्तों स्ट्रक्चर। देखो grammar में सबसे जरूरी स्ट्रक्चर है। आप स्पोकन इंग्लिश करना चाहते हैं तो स्ट्रक्चर जरूरी है, आप लिखना चाहते हैं तो स्ट्रक्चर जरूरी है, समझना चाहते हैं तो स्ट्रक्चर जरूरी है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो स्ट्रक्चर जरूरी है। तो चलिए दोस्तों यहां पे क्या कह रहा है, लंदन में where were you living in 1990, कहां थे भैया तुम? लंदन में थे। एट टू ओ क्लॉक अभी क्या कर रहे थे? सो व्हाट आएगा, ध्यान से देखना, व्हाट Were you doing at two o'clock? I was asleep, मैं तो सोया हुआ था। यहां आया नो। अब याद होगा आपको, जब भी मेरा प्रश्न यस और नो से होता है, मेरा शुरुआती हेल्पिंग वर्ब से होता है, डब्ल्यू एच लगाने की जरूरत नहीं है। वो कह रहा है no it was sunny, so was it raining? ध्यान से देखिएगा, वाज इट रेनिंग, बिल्कुल perfect. When you got up, जब तुम उठे क्या रेनिंग हो रही थी? नो इट वाज सनी, बहुत ही सनी था। Because she was in a hurry, वो तो जल्दी में थी, क्योंकि, तो सवाल पूछा होगा क्यों, वाई। अब देखिएगा दोस्तों, वाई वाज, ध्यान से देखना, why was Ann driving so fast, ध्यान से देखना, वाई यहां पे आ गया, वाज एन सब्जेक्ट हो गया, ड्राइविंग और सो फास्ट यहां पे आ गया। शी वाज इन हरी, बहुत जल्दी में थी। No T shirt and jeans, again देखिए दोस्तों, नो यानी यस या नो वाला सवाल है, डब्ल्यू एच नहीं आएगा, सीधा helping verb auxiliary was were से शुरू करेंगे। वॉज टिम, ध्यान से देखिएगा, was Tim wearing a suit yesterday, कल वो क्या यस्टरडे को उसने सूट पहना था? No, a T shirt and a jeans, T shirt और जीन्स पहना था। तो हमने देखा दोस्तों 13.3 एक्सरसाइज, डब्ल्यू एच या नॉर्मल क्वेश्चन इन जो हमारे ऑक्सिलरी से बनते हैं वो भी देख लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों 13.4 यानी कि आखिरी एक्सरसाइज। क्या कह रहा है, look at the picture, picture पे देखो, यू सॉ जो, जो को देखा, स्ट्रीट यस्टरडे, यस्टरडे आफ्टरनून, क्या कर रहा था, राइट पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटेंसेस में क्वेश्चन दे रखा है आपको, तो हाँ या ना आंसर लिखना है। वियर अ जैकेट, क्या वो जैकेट पहने हुए था? He wasn't wearing a jacket, मुझे कहीं जैकेट नजर नहीं आ रहा है, आपको भी नजर नहीं आ रहा है। कैरी अ बैग, तो लिखना he was carrying a bag, he was carrying, C A R R Y I N G. Go to the dentist, I am going to shopping, clear लिखा है भैया, हाथ में थैला है, शॉपिंग ले। He wasn't, wasn't going to the shopping, going to the dentist, wasn't हो जाएगा। आइसक्रीम आपको नजर आ रही है, मुझे भी नजर आ रही है, खा रहा है भैया। He was eating an ice cream, he was eating an ice cream. Umbrella आपको ही नजर आ रहा है, मुझे तो नहीं नजर आ रहा। He wasn't carrying an umbrella, wasn't carrying an umbrella. Shopping जा रहा है, होम नहीं जा रहा। He wasn't going home, he wasn't going home. Wearing a hat, hat पहनी हुई है साहब। He was wearing a hat, he was wearing a hat. Ride a bicycle, लग तो नहीं रहा, पैदल जा रहा है भाई। He wasn't riding a bicycle. तो आपने देखा एक फोटो से डिस्क्राइब करना उसने सिखा दिया आपको, हिंट थोड़ी दे दी, बाकी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहां हमने पास्ट कंटिन्यूअस का पॉजिटिव नेगेटिव क्वेश्चन सब कुछ देख लिया। दोस्तों यही मैं बता रहा हूं आपको इस बुक की खासियत है। बिल्कुल बने रहिए अपने इंग्लिश को सुधारने के लिए। चैनल वही है दोस्तों, Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.